कैंडी मैन कैंडी मैन मेरा कैमरा अजीब सा पिस दिवेफ कर रहा है भाई वाट ता हिल वान टू त्री फोर ये फ्लिकर अजीब सा क्यों लग रहा है मुझे ये जगा ना अचानक अपने आप काला हो गया गाईस बता नहीं क्यों यार इंटरनल टेंपरेचर अचानक हाई दिख रहा है फोकस कर ही नहीं रहा कैंडी ये नाम सुनते ही हम सबको ना अच्छी अच्छी चीज़े याद आती हैं बट काईस आज जो मैं रिचुल करने वादी हूँ एंड जो ट्रू स्टोरी आप से शेर करने वादी हूँ एक अर्बन लेजंड की कैंडी मैन नाम सुनने के बाद आइम शूर की आपको बहुत जादा डर लगने वाला है इस रियल स्टोरी से इंस्पायर्ड होके सबसे पहला मूवी बना 1992 में दे कैंडी मैं एंड इसके बाद में जब पहली बार दे कैंडी मैन मूवी रिलीस किया गया तब तो मतलब फॉरण के लोग पागल ही हो गये क्योंकि जितने सारे लोगों ने भी दे कैंडी मैन रिच्वल किया था उन सब को कुछ ना कुछ ऐसा पैरनॉर्मल चीज़े फील हुआ था ये चैलेंज करने के टाइम पे या फिर चैलेंज करने के बाद कि ये चैलेंज तेजी से पूरे वर्ल्ड में फैलता चला गया यार मैंने इतने सारे डरावने वीडियो देखे हैं ना ये Candyman ritual के कि मुझे करने में भी डर लग रहा है बट मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगे लिए कर रही हूँ तो यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना बताने मैं कैसे ये चैलेंज करूंगी यार एंड मैं सच्छी बताओ गाईज कसम से बोल रही हूँ 11 miles ritual के बाद मेरे साथ ऐसी ऐसी चीज़े हुई थी कि मैंने सोचा था कि मैं और जिन्दगी में कभी भी कोई भी हॉरर चैलेंज नहीं करूंगी बट यार आप लोग जब request करते हो ना तो मुझे करना ही पड़ता है ठीक है आपके साथ बोहुत वुरा भी कुछ हो सता है और बोला जाता है candy man का spirit आपकी जान भी ले सकता है चैलेंज शीरू करने से पहले मैं आपसे शेयर करने वारी हूँ मेरी glowing skin का सीक्रिट गाइस काफी निरोसे ना मेरा skin काफी डल हो चुका है और बिलकुल भी ब्राइप नहीं लग रहा ग्लू तो है नहीं तो इसके मैंने लिया है वन बॉटल चैलेंज मामार्थ वाइटमिन C डेली ग्लो फेस सेरम तो गेट 50X वाइटमिन C डेली and वो भी natural ingredients के benefits के साथ इसका जो texture है ना बहुत जादा lightweight है आप देखी सकते हो एकदम आपको ऐसा लगीगा कि आप water-based कुछ अपने skin पे apply कर रहे हो and ये बहुत जल्दी-जल्दी आपके skin पे absorb भी हो जाता है मैंने इसको हर रोज यूस किया है and ये daily use के लिए बिल्कुल perfect है इसके अंदेना 5% niacinamide भी है जो even skin tone देता है turmeric है जो हमारा natural glow को और जादा revive करता है and 5% vitamin C तो है ही तो last 10 दिन से मैं इसको use कर रही हूँ and आप तो मेरे skin की glow में difference देखी सकते हो and ये products बिल्कुल made safe certified है and इसमें कोई भी harmful toxins तो मैं आपको भी बोलूँगी कि आप भी ये one bottle challenge लो और मुझे बताओ कि आपको कैसा result मिला and इसमें आपको मैंने tag कर दिया है साथ ही में description box में लिंक भी रे दिया है आप ज़रूर चेक कर लेना and अगर आप मेरा coupon code use करोगे आपको 20% off मिलेगा on MamaArts official app and website साथ ही में MamaArts प्रडाक्स अभी नाइका फ्लिपकर्ट Amazon के साथ साथ आपके घर के सामने वाले offline stores पे भी अवेलिबल है MamaArts ने लिए है plant goodness initiative जहापे आप जब भी MamaArts से कोई भी order place करते हो आपके order को link करते है एक tree के साथ जिसको वो plant करते है and by the year 2025 they are aiming to plant 1 million trees Guys, अभी मैं आपको Candyman के पीछे की real story बताने वाली हो वो एक dark skin डाला African American था मतलब वो ना जो British people थे उनके लिए slavery करता था Candyman का real नाम था Daniel Robitaille वो 1800 century का एक बहुत ही अच्छा painter था और उस time पे लोगों को अपना painting बनाने का बहुत शौक होता था बट Daniel का जो मालिक था उसको Daniel के इस talent की बारे में पता थी तो इसलिए वो अपनी बेटी की painting Daniel से बनवाना चाहता था और उसकी बेटी बहुत खूबसूरत थी मालिक के कहने पे एक दिन Daniel उसके मालिक की बेटी का painting बनाने गया उस लरकी को देखके Daniel को पहली नजर में प्यार हो गया और Daniel ने इतनी खूबसूरत painting बनाई थी ना कि उस लरकी को भी अपना painting देखके Daniel से प्यार हो गया पर जब Daniel के मालिक को ये बात पता चली तब वो बहुत ज़ादा गुसा हो गया एक तो Daniel उसी का गुलाम था उपर से वो dark skin था और उसकी बेटी बहुत ज़ादा खूबसूरत थी तो इन दोनों के प्यार को मान लेना उसके लिए बिलकुल भी possible नहीं था उसने अपनी बेटी को काफी समझाने की कोशिश करी इवन उसने डैनियल को जान लेने का धंकी भी दिया था पर उस टाइम पे डैनियल प्यार में इतना ज़ादा पागल हो गया था कि उसको ये सब बात बिलकुल भी effect नहीं कर रही थी एक दिन डैनियल का मालिक इतना ज़ादा गुस्सा हो गया कि वो अपने सारे गुलामों को डैनियल को मारने भीज दिया डैनियल काफी भागा उसने कोशिश किया अपने चान बचाने की पर एक टाइम पे जाके वो ठक गया और उस टाइन पे डैनियल की मालिक ने उसका वही हाथ काट दिया जिससे वो लोगों के पेंटिंग बनाया करता था उसको इतना दर्दनाक मौत दिया जो कि हम सोज भी ने सकते उन्होंने डैनियल की पूरी बॉडी में बहुत सारा हनी डाला उन्होंने बहुत सारी हनी बीज को डैनियल की बॉडी के उपर छोड़ दिया जब वो सारे बीज उसके फुल बॉडी में अटैक कर दिया और उसके बॉडी को काटने लगा तब डैनियल का पूरा बॉडी सूज गया और लास्ट में जब सबने देखा कि डैनियल अभी तक मरा नहीं है तब उन लोगोंने डैनियल की बॉडी को एक पेर से फंदा लगा के लटका दिया और ऐसे ही डैनियल का मौत हो गया जिस जगा पे डैनियल को फासी दिया गया वहाँ पे एक मिरर था डैनियल का स्पिरिट उस मिरर में ट्रांसफर हो गया और उसी टाइम से डैनियल एक अरबन लेजंड बन गया डैनियल का स्पिरिट रिवेंज लेने के लिए इतना जादा पागल हो चुका था कि उसने उन सारे लोगों को मार दिया जिन्होंने उसे ये दर्दनाक मौद दिया था पर सब को मारने के बाद भी ये candy man नहीं रुका Guys, मैं आपको बताने वाली हूँ इस ritual को क्यों candy man बोला जाता है जब उसका spirit हमारे आसपास आता है तब उसके body से एक sweet, मीठा सा candy जैसा smell करता है और इसी लिए इस challenge को बोला जाता है The Candy Man Ritual आज भी अगर कोई एक mirror के सामने जाके रात को पाँच बार Candy Man बोलता है तो Daniel का spirit Candy Man बनके ज़रूर उसके पास आता है यार, light को क्या हो गया नाइस पता नहीं यार मैं ये challenge को explain करना खतम ही कर रही थी और तभी अचानक मेना light weirdly react कर रहा था, पता नहीं हो सकता है कोई incident हो तो सबसे पहले बोल लेती हूँ कि ये challenge करने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए सबसे पहले हमें चाहिए एक candle Honey मतलब शहद और आपको चाहिए एक mirror ज्यादातर guys मैंना challenge करने से पहले मुझे कभी ऐसा feel नहीं होता जैसा कि आज मुझे feel हो रहा है I don't know क्यों बट फिर भी मैं ये challenge करूँगी थीन बच के 21 हो रहा है guys तो मैं सोच रही हूँ exactly 3.33 a.m. पे ये challenge मैं start करूँगी So guys ये challenge मैं करने वाली हूँ बट उससे पहले हमें देखना है कि ये challenge मैंने लिए safe होगा या नहीं यार ये तो challenge स्टार्ट करने से पहले ही डर लग रहा है मुझे गाइस मेरा ही हाथ लगके कुछ गिर गया होगा तो सबसे पहले हमें एक mat stick चलाना है और अगर ये mat stick 15 seconds से जादा जलता है इसका मतलब है कि आप ये challenge safely कर सकते हो और अगर ये 15 seconds से कम जलता है उसका मतलब ये होगा कि आपको ये challenge नहीं करना चाहिए Candyman ये नहीं चाहता कि आप ये challenge करो What the hell? Okay, finally जल गया One, two, three यार ये कैसे जल रहा है? Four I will try again यार तर लग रहा है बहुत साथा इस बार अच्छे से जला है guys One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen So guys, fifteen हो गया है मतलब हम लोग ये challenge कर सकते हैं And मैंने exactly time गिना है क्योंकि आपको अभी इतना साथा सन्नाटा है ना कि अभी बिलकुल एक तम सुनसान है तो एक तम घड़ी का टिक-टिक है वो भी सुनाई दे रहा है Guys, फिर भी मैं आपको time दिखा देती हूँ ठीक है 3.32 हो रहा है, अभी 3.33 होगा Guys, आपने देखा कि अभी अभी 3.33 हुआ है And let's get started Okay guys, तो इस वाली mirror के सामने ही मैं ये challenge करने वाली हूँ और इसके नीचे ना एक wash breeze ना एक sink है तो इसी जगा पे मैं अभी शहद, मतलब honey डालूंगी ताकि candy man का smell actual में आना start करते है और इस जगा से ना अभी legit पूरा honey का smell आ रहा है Candies का, Caramel का smell होता है ना, बिलकुल वैसा वाला ही smell आ रहा है तो अभी हमें mirror के सामने, जैसे हम bloody man ही challenge करते है ना वैसे ही, यह candy man challenge करना है, guys मैं बहुत बड़ी वाली फट्टू हूँ यार challenge स्टार्ट करे से पहले मुझे रर लग रहा है बट फिर भी, let's do it candy man, candy man यह flicker अजीब सा क्यों लग रहा है मुझे, I don't know guys, मैंने बस दो बार candy man बोला शायद बट यह अजीब तरीके से flicker कर रहा है, okay let's do it again guys candy man, candy man, candy man, candy man, candy man, candy man guys, मतलब कुछ भी उतना जादा unusual तो नहीं हुआ, but I don't know आपने यह flickering notice किया दो बार ऐसा लगा कि candle का जो flame है वो एकदम नीचे आ गया, and I same तरीके से ही candle को पकरी हुई हूँ, I don't know यह कैसे हुआ, but मैंने camera में notice कि actual में यह flame काफी जादा हिल गया guys, guys मुझे बिलकुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे फिर से यह वाला करना चाहिए कि नहीं क्योंकि हो सकता है यह flickering हवा के वज़े से या मैंने मेरी सांसों के वज़े से हुआ होगा, but फिर भी मैं और एक बार ट्राइ करना जाहूंगी क्योंकि उतना साधा evident मुझे कुछ फील नहीं हुआ, okay let's do it again Candyman, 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 Candyman Guys, what the hell? मेरा कैमरा इतना जीब सा पिस भी एफ कर रहा है? मैसे इसे फोकस अड़ान क्यों हो रहा है? Why? I don't know Guys, अचानक बिल्लियों के रोने की भी आवाज आ रही है I don't know, यह क्यों हो रहा है मेरे साथ इतना जीब सा भी एफ कर रहा है I don't think कि इस बार कैंडल में कुछ भी हुआ guys बट यह कैमरा अजीब सा भी एफ कर रहा है बट मैं नो मिली कैमरा को पकड़ी हुई हो आपको शायद लिख भी रहा होगा What the hell? What the hell man? अभी शायद फिर भी ठीक लग रहा है यार पता नहीं एक तो पहली बार में मेरा कैंडल बहुत जादा फिकर कर रहा था अजीब तरीके से उपर से नेक्स टाइम पर यह कैमरा अजीब से भी हिफ कर रहा था फोकस कर ही नहीं रहा कहीं सचानक से ना मुझे लगा कि मेरे पीछे को यह है कैमरा अप बंद हो गया गाइस मैंने कैमरा चेंज कर लिया है I don't know camera के साथ यह कोई normal technical problem था या क्या था बट मेरी जिंदगी में आज तक यह पहली बार हुआ और उपर से अब इस जगा को देखो अच्छे से यह जगा ना अच्छानक अपने आप काला हो गया गाइस कि एकतम यार black हो गया पता नहीं कैसे हुआ बट फूरा black हो गया यार So guys आज का चैनल यह तना ही रखता है I don't know आज के वीडियो में जो भी कुछ मेरे साथ हुआ कुछ technical issue था या फिर कुछ paranormal आपको क्या लगता है मुझे comment में जरूर बताना ठीक है मैं आपसे नेक्स वीडियो में मिलती हूँ बाई